Hello everyone, welcome back to my channel. और आज हम देखेंगे worksheet for class one, Hindi की worksheet हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और सबसे पहले है बिना मात्रा वाले आ, तीन अक्षर के शब्द, जैसे है श ह द शहद, क डैश म। तो इसमें भरना है कि कौन सा शब्द आएगा, जैसे क र म करम, भ र तो भरत, क र म गरम, न य न नयन, ऐसे करके इसको बनाना है। अगला है वर्णों को जोड़कर शब्द बनाइए। तो यहाँ पर तीन अक्षर के शब्द दिए गए हैं, हाँ तीन अक्षर तीन वर्ण दिए गए, उनको जोड़ना है। जैसे स रोलो सरल, श ह द शहद, फसल, ये ऐसे करके शब्दों को जोड़ना है, वर्णों को जोड़ना है। अगला है तीन अक्षर वाले शब्दों को पढ़ना है और उसको अब लिखने का भी अभ्यास करना है। तो बिना मात्रा के शब्द है तो बच्चों को स्टार्टिंग इसी से कराई जाती है। इसके बाद है शब्द सीढ़ी को पूरा कीजिए, जैसे है म हो लो महल, मो गौरव मगर। इसी प्रकार हम ऐसे करेंगे इसको, सौ को सड़क, सौ मझ समझ, न मो को नमक, न हरो नहर, शहद शहद शहद, श हरो शहर। और यहाँ पर अक्षर और न अम, अमन हो जाएगा। इसके बाद छोटी ई की मात्रा, छोटी ई को हम ई करके बोलते हैं, इसको ज़्यादा उच्चारण में अधिक इसका जोर नहीं दिया जाता है। तो इसी तरह से जो है व्यंजनों पर छोटी ई की मात्रा लिखने का अभ्यास करना है। जैसे चौ वर्ग में ची छी जी झी णी, इसी प्रकार क वर्ग में भी लिखना है, टॉ में भी लिखना है और प में भी लिखना है। इसके बाद है छोटी ई की मात्रा के कुछ शब्द दिए गए, उनको समझकर लिखने का अभ्यास करना है। उसके बाद जोड़कर पढ़ने का अभ्यास करना है छोटी ई की मात्रा के सेंटेंस को। इसके बाद फिर अगेन ये worksheet है छोटी ई की मात्रा के लिए, पढ़िए और जोड़कर इसको लिखना है। मात्रा प्लस व्यंजन और प्लस व्यंजन, जैसे खिल, कवि, गति, इस तरह से। और इस वाली worksheet में भी है छोटी की मात्रा के शब्दों को जोड़ना है, गिन, पिन, इस तरह से इनको बनाना है। समान लय वाला एक शब्द लिखिए। दिन, पिन, नित, चित, सितार को गिटार, सितार की तरह हो जाएगा गिटार, बिल की तरह हो जाएगा दिल, नदिया की तरह क्या हो जाएगा, वो आपको शब्द लिखना है। अब है छोटे ऊ की मात्रा का शब्द, यह दाईं ओर से प्रारंभ करके बाईं ओर को बनेगी। इसका उच्चारण पर अधिक जोर नहीं दिया जाता है। जैसे इसका उच्चारण होता है उ, जैसे है खू, नू, फू, बू, धू, ऐसे करके इसका उच्चारण किया जाता है। इसके बाद इसके कुछ शब्द दिए गए, उनको पढ़ना है और लिखना है। और फिर अभ्यास के लिए आ, कुछ सेंटेंस दिए गए जिनको पढ़कर ओ की मात्रा वाले शब्दों पे गोला बनाइए। तो ये है ओ की मात्रा की शब्द और उसके कुछ आ, कुछ प्रश्न।